नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब कोचिंग में अब हम शुरू करेंगे चैप्तर प्रोनाउन आपने इससे पहले पॉइंट नमबर एक से 38 तक नाउन पड़ा है नाउन के अलग-अलग पॉइंट्स आपने पड़े मुझे अम्मीद है आपने यहां पर भी जो शब्द है वो किसी के लिए यूज होते हैं ठीक है किसी के नाम के लिए बड़ एक चीज यह है कि हम नाउन को बार-बार रिपीट करें इससे बहतर है कि हम उनकी जगा कुछ ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करें जो सभी के लिए कॉमन जैसे हो ठीक है तो ऐ इसकी डेफिनेशन बिल्कुल सिंपल सी है कि नाउन के स्थान पर प्रियोग्त होने वाले शब्दों को प्रोनाउन कहते हैं बच्पन में भी पढ़ा था राम इस इन इंटेलिजेंट स्टुडेंट तो राम की जगा पर यह जो ही लगा दिया इसका मतलब यही क्या है राम प्रोनाउन को प्रोनाउन का यूज हम बार-बार करेंगे ठीक है नाउन का यूज नहीं करेंगे तो बढ़ते हैं आगे भाई पॉइंट नंबर 39 तो सिर्फ आपका यह कर रहा है प्रोनाउन को पॉइंट नंबर 40 आपको क्लियर करेगा कितने प्रकार के वास्ता में प्रो रहा है इसमें यह जानना जरूरी नहीं है लेकिन जो जरूरी है वो सीखने के लिए जानना बहुत जरूरी है बास समझ रहें मनलब इन टर्म्स को पकड़ना मोच जरूरी है आगे किसी रूल में रैसी प्रोगल प्रोनाउन का मैं कुछ रूल बताऊगा तो आप समझ कि रेसी प्रोगल प्रोणावन इच अधर वन अनधर को ही कहते हैं ठीक है इस is very very important so point number 40 नाउन के प्रकार clear करता है हमको पहला है personal pronoun personal जैसा कि नाम से ही पता लग जाता है कि किसी परसन आधी के लिए लाँके यह सोच होते हैं यह सब क्यंगी हिसी व्यक्ति को एसे लाउन्स को पॉरोन केहते हैं और यह पीसंस लेगा जो कैणाएगा बहुत अच्छे से समझाने वालो हो क्या चीज के के पास है ठीक है मेरे पास कोई चीज है तो मैं कहूंगा I have got my book ठीक है I am reading my book clear है this book is mine तो ये मेरी जो कोई चीज मेरी है तो ये वो अधिकार उसका दिखाती है ठीक है उसके बाद yours है his है hers है there's ours है ये सब क्या दिखा रहे है possession दिखा रहे है तो ये भी हम आगे सीखेंगे clear है याद रखना यहाँ पर my his हिस तो होता है my there clear है यहाँ पे देखो यहाँ पे जो है देर के देर्स लिखा हुआ यहाँ पे देर नहीं लिखा हुआ है देर्स भी प्रोनावन है देर एड़ेजक्टिव होता है ठीक है समिलर्ली ही आरेज हर्स जो है वो प्रोडाउन है ठीक है हर्स प्रोनावन है लेकिन हर्स होता है without एस जो वर्ड होता है that is not pronoun that is adjective वेकाज वह किसी नाउन वाजी से पहले लखता है और यह सब्द है यह वाले जो शब्द हैं जो possessive pronoun जो है यह आपके कहां use होंगे यह use होते हैं किसी भी कहीं पर भी use हो सकते हैं generally sentence के बाद में तो these are not adjectives these are just pronouns उसके बाद आगे बढ़ते हैं demonstrated pronouns demonstrated pronouns क्या show करते हैं demonstrate करते हैं कि यह है वो है clear है this that these those आधी यह show करते हैं कि this is my this is my friend clear है that is my dog these are my clothes clear है those are my teachers यह जर्व है कि आप point out करते हैं this or that यह वाला की वो वाला ठीक है so यह इनको ऐसे pronouns को demonstrated pronoun कहते हैं उसके बाद distributed pronoun आता है distributed pronoun distributed के मजलब है आप इस तरह का use करते हैं कि बाई कुछ इस distribute कर रहे हैं कि each either neither every none etc clear है each of the student will have his share either of you will go to market neither of will go outside in the night everybody of you everyone of you तो इस तरह से कुछ हम इस तरह का denote करते हैं कि चीजें या तो कुछ लोगों में या सभी लोगों में है न या किसी में नहीं हम distribution करते हैं किसी order का किसी आदेश अधी का किसी affirmation का उसके बाद आता है reciprocal pronoun भाई reciprocal simple है यह मैट में reciprocal बहुत पढ़ाएं ठीक है reciprocal का मतलब होता है उल्टा होना each other बोला तो दोनों के बीच में रहेगा one another हो गया तो एक से ज्यादा लोगों के लिए हम लोग करते हैं ठीक है हम सीखेंगे सारी चीचे बात में everything I'll be telling in details और आप बहुत अच्छा experience लेने वाले हैं noun pronoun आपने इससे पहले इतना बढ़िया कहीं नहीं पढ़ा होगा I bet ठीक है आगे बढ़ते हैं रिफ्लेक्सी प्रोनाऊं रिफ्लेक्सी प्रोनाऊं रिफ्लेक्स होकर रिफ्लेक्स मतलब परावर्तन होना अपने उपर ही बात आ जाना जैसे जैसे यह अनि पर अपने आपको ही चॉट पहुचाई clear है समझ में आ रहे हैं You are abusing yourself, तुम अपने आपको ही गाली दे रहे हो, clear है, समझ में आ रहे है, तो जो चीज़ रिफ्लेक्ट होके, अपने ही उपर आ जाए, इस तरह के वाक्यों में, जब इस तरह की चीज़ों को वाक्यों में व्यक्ष करते हैं, तो रिफ्लेक्स से प्रोणाउन का युज़ होत है, वो ऊपर भी था, और वाइसल यहां भी है, सिमिलर वर्ड से सारे के सारे आप देख रहे हैं, यह आवर सेल्फ, योर सेल्फ, योर सेल्फ, यह सब जो है, एक जैसे शब्द है, clear है, लेकिन फर्त इतना है कि नीचे वाले एंफस्टिस, एंफसाइस के लिए है, यही वर मैंने अपना आपको चोट पचाई, clear है, but, अगर मैं बूलू, I will do it myself, तो मतलब मैं इसे खुद करूँगा, अब यह जो डाल की इस बात को कह रहा हूं, तो यह एंफसाइसिंग, pronoun हो गया, clear है, आवर सेल्फ, सेल्फ, योर सेल्फ, योर सेल्फ, हिम सेल्फ, हर सेल्फ, के लिए होता है, कि वो घुदी करेगा, समझ में आरी यह बात, चीके न, तो यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, कुछ examples के आप go through हो सकते हैं, आगे जो है, point number, इसमें, sub point number 8 में क्या दिया हूआ है, कौन सा प्रकार है, indefinite pronoun का, indefinite pronoun, आपको पता नहीं है, कौन है, बस आप ऐस somebody help me, तो somebody, मैंसे कोई भी उठके आ सकता है, तो this is not definite, this is indefinite, और यह भी नहीं पता कि होगा कि नहीं होगा, nobody, anybody, everybody, everybody, somebody, someone, यह सब जो है, indefinite pronoun में आजाते हैं, आगे देखो आपका thing वाले आगे, nothing, anything, all, some, both, another, much, few, little, यह सब एक definite चीज को इशारा की तरफ इशारा नहीं क को indefinite pronouns हम कहते हैं, उसके बाद relative pronouns आ जाता है, relative pronouns जो है, आपस में बताते हैं, वैसे relative pronouns जो है, conjunction के तोर पर भी यूज होते हैं, यह sentence के दो भागों को जोडते हैं, दो या दो से अधिक भागों को, ठीक है, और यह किसी व्यक्ति के बारे में आगे further explanation देते हैं, the boy who was playing in the field, म देखिल रहा था, तो who से इस बात को आगे बढ़ाया गया, तो who है, whom है, who मतलब कौन, है न, वैसे तो यह एक interrogative pronoun का भी एक part है, डवलेज फैमली questions जिससे करते हैं, लेकिन हम इसको relative pronoun के चरा भी use हम लोग करते हैं, whom, whose, which, that, यह सब जो हैं आपके relative pronoun के examples हैं, और यही words interrogative pronoun म कोई question कर रहे हैं, तो who का मतलब कोन हो जाता है, ठीक है न, whom का मतलब किस को, whose का मतलब किस का, which का मतलब कोन, क्या, ठीक है, तो यह सब है, interrogative pronoun, तो आपने देख लिया, यह आपके 10 प्रकार के pronouns हो हैं, आपके use होते हैं, तो अब हम आगे बढ़ते हैं, मुद्दे की बात करत हैं, जहां से आपके paper में आने की ज़्यादा संभावने रहती हैं, ठीक है, तो point number 41, बहुत important है, बहुत सारे बच्चों को इसमें clear नहीं होता है, 41 number point बताएगा, कि nouns में जो persons होते हैं, actually personal pronoun आपने पढ़ा जो पहला ही था, यह उसी के बारे में हैं, तो personal pronoun basically तीन तरह के होते हैं, ठीक है, कौन-कौन से तरह के, तीन तरह के, भी आप first, यहाँ पर एक पहला हो गया first person, फिर हो गया आपका second person, फिर हो गया आपका third person, ठीक है, यह जो first person, second person और third person दे रख्या है, आप यह समझ लो, यह conceptual बात है, यह रटने वाली बात नहीं है, इनको क कैसे समझा जाएगा, first person किसको कहते हैं, जब दो लोग आपस में बात कर रहे होते हैं, सपोज कीजिए, मैं आपसे बात कर रहा हूं, तो मैं जब अपने ही साईर से बोल रहा हूं, तो मैं अपने लिए first person हो, और आप second person हो, और हम दोनों के अलावा जो तीसरा व्यक्ती, ज तब third person में आता है, तो ठंडे दिमाग से सोचो, जब मैं अपने लिए, अपने बारे में कुछ शब्द यूज करूँगा, तो मैं अपने को denote करने के लिए, या तो मैं अपने आपको मैं बोलूँगा, या हम बोलेंगे, या तो मैं अपने आपको I से denote करूँगा, या फिर लेना भी अजीब लगेगा, है ना, तो मैं अपने आपको I और V से, तो मैं अपने लिए क्या वर्ड यूज करूँगा, तो that is the first person, it depends upon the person, it depends upon the speaker, जो बो बात कर रहा है, आपकी साइड से आप first person हो, और आपके लिए मैं second person हो, मेरी साइड से मैं first person हो, और आप जो है मेरे यह second person है, अब इसके बाद second person की बात आती है, तो मैं आपके लिए कौन सा शब्ड यूज करूँगा, सिर्फ आप, याने कि you, मैं आपको ही मी कह सकता हूँ, जब हमारी बातचीत हो रही होगे, कि भाई ही सुन, ही तो नहीं होगा, तो you होगा, clear है, you का यूज कर सकता हूँ you please listen, है ना, तो यह होगा, तो यह जो है second person में सिर्क you ही आता है, अब I, V, you, I, V first हो गया, और you second हो गया, इनको छोड़ कर, बाकी सारे pronouns आपके third person में लाई करते हैं, she, he, it, हम तीसरे लोगों को कैसे बोलेंगे, she, he, it, they, है ना, विब्कुल simple है, कुछ नहीं करना, यह तो होगी first person, second person और third person की बात, clear है, इसमें क्या singular plural है, यह सब आप बहतर समझते हैं कि I singular है, V जो है plural है, you singular plural दोनों हो सकता है, लेकिन plural यूज करते हैं हम लोग इसको, he, she, it, singular है और plural में दे आता है, तो बहुत आसान है, अब देखिए, noun के persons तीन होते हैं, लेकिन इसक कौन कोन से, एक होता है, nominative case, clear है, एक होता है objective case, एक होता है possessive adjective, यह pronoun का part नहीं होता, फिर भी बताया जाता है, एक होता है possessive pronoun, तो basically यहाँ पर जो है, हमारे पास तीन इसके part होते हैं, तीन cases होते हैं, nominative, objective, और possessive, समझ गए, तो यह तीन होते हैं, यह जो possessive adjective है, यह जो possessive adjective है, यह एक अलग है, क्योंकि यह pronoun से मिलकर बनाया है, बट यह pronoun नहीं है, यह adjective के तोबर हम इसका use करते हैं, clear है, तो यह होते हैं, अब आप यह समझ लो, कि इनका मतलब क्या है, भाया, जब यह nominative है, तो उपर देखो, लिखावा subject, subject कोन होता है, यह जो काम करेगा sentence में, basically, जो काम करेगा, ठीक है, अब जो काम करेगा, तो वो करता हो गया, हिंदी में पढ़ते हैं हम लोग उसको, तो that is called subject, तो यह जो subject होता है, यह जब कुभी भी use होगा as a subject, तब इसका use I, we, you, she, he, it, है न, they, यह सब के तोर पे होगा, कि भाई, काम कौन कर रहा था, he was doing, we were doing, you were doing, she was doing, he was doing, it, it was doing, है न, whatever, clear है, whatever be the subject, it should be in the subjective form, simple, अब आते हैं object, sentence में I को object बनाया गया, I काम नहीं कर रहा है, काम कोई और कर रहा है, लेकिन effect आई के ओपर है, ठीक है, तो वो हो जाता है, object, तो I का object नहीं हो गया, V का object अस हो गया, U का object हो ही रहता है, she का her, he का him, it का 80 रहेगा, दे का them हो जाएगा, clear है, so he was working for me, वो मेरे लिए काम कर रहा था, है न, we are helping you, so you, इसमें object हो गया, ठीक है, they are providing help to us, ठीक है, वो हमें help दे रहे हैं, तो us यहाँ पर object हो गया, subject दे है, ठीक है न, तो लेकिन अगर उल्टा हो दें, we are providing help to, फिर them आएगा, फिर we नहीं आएगा, तो बहुत सिंपल है, उसके बाद possessive objective आजाता है, possessive objective सिंपल है, आप possession दिखाना चाहते हैं, लेकिन आप जो है, किसी, basically, इस noun से पहले इस का use करना चाहते है, तो possessive objective को लगाएंगे, this is my book, this is our book, this is your book, this is her book, this is his book, this is its book, this is their book, so simple है, तो my, our, your, her, ये सब जो है, क्या होते हैं, possessive objective, उसके बाद possessive आपके pronouns आजाते हैं, तो आपको adjective के तोर पर use नहीं करना है, तो आप उसको mine, ours, this is, this country is ours, this book is mine, clear है, the fault is your, this is hers, his, their, so आप इसका बाद में उसकर देते हैं, और इनके बाद कोई noun लगाने के आवशकता नह ही है, क्योंकि यह सिर्फ एक pronoun है, ठीक है, तो बैतर समझ गए, point number 41 में दो बाते समझाएगी है, कि persons कितने परकार के होते हैं, और case कितने परकार के होते हैं, ठीक है, तो आप समझ गए होंगे, अब हम आगे बढ़ेंगे, point number 42 की तरफ, point number 42 कहता है, कि normal sentence में, देखो यह बह और से समझ लीजिए, normal sentence में, जो personal pronoun जब हम बोलते है, normal sentence का मतलब यहां पर है, कि आप कोई उल्टा पुल्टा काम नहीं कर रहे हैं, डिस्प्लेशर वाला काम नहीं कर रहे हैं, आप एक normal काम कर रहे हैं, ठीक है, जिसमें कोई crime नहीं कर रहे हैं, जिसमें कुछ आप बुरा नहीं कर रहे हैं, यह सब चीज़े, इस आप कोई normal sentences, ठीक है न, ऐसे sentence में, अगर तीनों persons आ जाएं, तो जो sequence रहेगा, that sequence will follow in 2, 3, 1, ठीक है, 2, 3, 1 का मतलब क्या होता है, कि पहले second person, आप जैसे उपर पढ़ कि आए, फिर third person, और last में, first person, भाई यहां पर जो है, इस वाले rule में moral value को ध्यान में रखते हुए हम लोग English बोलेंगे, ठीक है न, यहां पर morality क्या denote करती है, गांदी जी ने क्या कहा था, याद करो, ठीक है, अच्छा था है या बुरा था, पता नहीं, बट देखो, simple सी बात है, अगर आप अच्छा काम कर रहे हो, तो आप अपना नाम सक सबसे last में बोलोगे, पहले सारा, सारी दुनिया का नाम बोलोगे, तो उसके बाद अपना बोलोगे, clear है, तो यहां पर यह है, और अगर आप बुरा काम कर रहे हो, तो अपना नाम सबसे पहले बोलोगे, यह वाली बात है, ठीक है, यह concept इदर follow हो रहा है, और देखो, तीन में है, he and I have completed, अब ऐसा नहीं है, तीनों एक साथा है, दो आगे तो, तो पहले थर्ड को रखना है, आई को बाद में, पस इतना याद रखो कि अपने आपको सबसे बाद में डालो, credit, जितना जो बंदा दूर है हम से, उसको ज़्यादा credit देना है, और पास वाले को काम, ठीक है, अब एक चीज़ और, कि यहाँ पर मैंने बताया नहीं है आपको, अगर सारे के सारे जो प्रोडाउन है, तीनों प्रोडाउन आपके अगर प्लूरल है, तो 1, 2, 3 के सीक्वेंस में ही आप जाएंगे, clear है, अगर सारे के सारे जो हैं, प्लूरल है, ठीक है, प्लूर 3 के सीक्वेंस में ही फोलो करेंगे, clear है, इसका मतलब जैसे, यू प्लूरल मान सकते हैं, यू को दे कर लो, थर्ड परसन है, और आई को क्या करेंगे, फर्स्ट परसन है तो वी कर लो, तो यू दे एंड, क्या हो गया, वी, यू दे एंड वी, तो यहाँ पर वी सच्थ से रखो, फिर यू रखो, वी, यू एंड दे, विल गो टू शिम्ला, इस तरह चे बनेगा, तो देस रूल, इस नोट फोलोड, इन केस देर आर, प्लूरल परसनल प्रोनाउंस, चीक है, आते हैं, पॉइंट नंबर 43 पर, उसी का पार्ट है, अगर अन्प्लीजंट काम हो रह है, जिसे, crime, pop, भूल, उल्ट पुल्ट काम हो रहे हैं, तो 1, 2, 3 के सीक्मेंस में, आप अपने सेंटेंस का ओडर में, अपने सेंटेंस में, प्रोनाउंस का ओडर में रखेंगे, clear है, 1, 2, 3 के सेक्मेंस में, टीक है, जैसे, example देखो, example क्या रख रहा है, आपे, I, you and he have done this ठीक है तो have done this deed मैंने, तुमने और उसने ये कृत किया करते क्रते किया हो सकता है कोई बुरा काम हो इसलिए ये ऐसा कह रहा है ठीक है तो यहाँ पर I, you and he के case में इसको रगाए जडीड यहाँ पर कोई बुरा काम कर रहा हो अच्छे काम भी होते है यू and he have made this ब्लंडर दे कोई ये गलत हो गया ब्लंडर मतलब बिग मिस्कर को करना इसको किसे भी बढ़कर तो यहाँ पर you and he have made this mistake तो यहाँ पर 3 second जो है second person पहले आ रहा है और third person बाद में आ रहा है तो यानी कि 1,2,3 कर सिक्रेट फोलो हो रहा है ठीक है? सिंपल है बहुत असान है तो यहाँ पर आपने 3 बाते ध्यान में रखनी है कौन सी 3 बाते? अगर अच्छा काम है तो 2,3,1 में plural है तो 1,2,3 में और बुरा काम है तो भी 1,2,3 के नदर आपने यूज़ करना है अपने सिक्रेंस के आगे बढ़ते हैं पॉइंट नंबर 44 के तरफ आते हैं वहीं लेट के बाद प्रोनाउन के अबजेक्टिव केस का प्रियोग होता है ठीक है? पॉइंट 44 लेट के बाद प्रोनाउन के अबजेक्टिव केस का प्रियोग होता है ठीक है? अबजेक्टिव केस पढ़के आचुके हैं आप अबजेक्टिव केस का मतलब जैसे की आई की जगा आई का अबजेक्टिव मी होता है ही का हिम होता है यह शब ठीक है ना? पर्टिकुलर्ली लेट के बाद इसका यूज होता है तो आप सब्जेक्ट का यूज नहीं करेंगे मतलब और नहीं आप उसे से का तो लेट हिम एंड मी गो ओके यही राइट है क्लियर है लेट ही एंड आई गो जो है वो गलत है अब आते हैं पॉइंट नंबर 45 की तरफ के बाद objective case का प्रियोग होता है हो सकता है clear है preposition के बाद समझें example से clear आएगा कि he receives the money from me from I कहना incorrect practice है बाद समझें he receives the money from I आई बहुत यह दो आप सभी को मालूम है पहले से और यह चीजह हम डेली यूजर में भी लाते हैं तो अगर यह इन केस यह गलत आता भी है तो हम automatically इसको detect कर पाएंगे ठीक है there is a very there is very old enmity between you and I समझ में आ रहा है यहाँ पर I की जगह पर मी लगाना जरूरी है क्योंकि between एक preposition है और preposition के बाद बताया कि objective case आएगा तो objective I नहीं I की जगह पर मी आएगा समझ में आ गया ओके अब आगे देखो यह जो चीजे हैं यह basically मैं आपको एक चीज बताया देना चाहता हूं कि जितने भी parts of speech है जब आप किनी दो parts of speech का comparison करते हैं या कहीं पर use करते हैं तो वो एक ही category में रहने चाहिए या तो वो दोनों है अगर दो चीजे प्रोनाउन है तो दे शुट भी इंद सेम फैंबली सेम केटोगरी क्लियर है सेम केटेगोरी का मतलब है कि या तो दोनों objective केस में होने चाहिए या दोनों nominative केसे इसमें तो यहां पर between जो है between के बाद तो आप obviously आप between के बाद तो आप कुछ और तो यह बहुत simple सी चीज है आप इसको समझ लो और आगे बढ़ते हैं point number 46 की तरफ as और देन के बाद nominative केस का प्रियोग हो और यदि दो nominative pronouns के बीच comparison हो nominative मतलब subjective जैसे की I, we, you, they, he, she, it ठीक है न यह सब एज़र दिन के बाद हो और दो nominative pronoun के बीच ही comparison हो तो nominative केस का ही प्रियोग होगा वही बात कि दोनों same family के होने चाहिए यू आर बेटर देन आई यह correct है यू आर बेटर देन मी कहना गलत प्रैक्टिस है लेकिन आजकल यह चल रहा है और हम सब बोलते भी है यहाँ पर यू जो है वो subject है and subject should be compared with the subject itself ठीक है तो यू आर बेटर देन आई आएगा I am बेटर देन यू आएगा यह सब होता है ठीक है उसके बाद यू आर बेटर देन मी जो है कहना गलत है पेपर में देन के बाद मी लगाना गलत प्रैक्टिस होती है आप हटा के जरूर आई कर रही है इसको ठीक है तो यह है आगे बढ़ते हैं अब आते हैं point number 47 की तरफ point number 47 आपको क्या clear कर रहा है बही comparison आपने कर लिया जैसे he respects you more than me है न यहाँ पर he respect के बाद अब्जेक्टिव एक object की जुरह तो और object मतलब objective case ठीक है बट वो respect करता है आपको मुझसे ज़्यादा तो आपका और मेरा respect के level का comparison हो रहा है तो इसलिए UK से जो compare करेंगे वो objective comparison करेंगे याने कि यहाँ पर मी ही सही है ठीक है तो आगे बढ़ते हैं point number 48 point number 48 क्या clear कर रहा है इच का प्रियोग दो या दो से अधिक लोगों के लिए होता है ठीक है न दो या दो से अधिक लोगों के लिए इच का प्रियोग दो या दो से अधिक लोगों के लिए होता है आप सभी को यह पात पहले से ही पता होगी ठीक है each of the two students each of the three students ठीक है तो एक के लिए यह नहीं हो सकता है सिंपल सी बात है यहाँ पर example से बिल्कुल clear हो जाएगा आपको दो के लिए भी होता है और दो से ज्यादा के लिए भी होता है पॉइंट नमबर 49 आइदर और नाइदर का प्रियोग दो के लिए ही होता है और सिर्फ दो के लिए ही होता है आइदर मतलब दोनों मतलब दोनो नाइधर ही लगेगा क्लियर है अब उसके बाद एक एक्जाम्पल से इसको और क्लियर कर रहा है याद रखेगा नाइधर एक नेगेटिव वर्ड है और नेगेटिव वर्ड क्योंकि यह है तो इसकी चलते एक्जैम में प्रॉलम आती है यह लोग एक नेगेटिव वर्ड है इसलिए आपका कन्फूज करने के लिए नॉट लगा के दे देते हैं तो यहाँ पर नॉट का प्रियोग ना करें जैसे नाइधर ऑफ दे स्टूदेंट्स इस गोईंग टू क्लासे ठीक है नाइधर अधर ऑफ दूसरे से ठीक है ना है इच अधर और वन अनदर का मतलब एक दूसरे से तो यहां पर इच अधर का प्रियोग दो के लिए होता है क्लियर है और वन अनदर का मतलब दो अमिद्व से ज्यादा के लिए सिंपल है तो एक्जामपल देख लो रमेशन सुरेश तो और आप तक रेक नहीं होना चीए गलत इन्हों ने प्रियोग किया हुआ है तो यह जो है आप टर क्रैकिंग देश्ची सीजियल रवी एंड राजे सेलीब्रेटिट वेद इच अधर तो यह भी एक अलग चीज है ठीक है सिंपल है अब इसके बाद वन अनदर आ गया जहां पर संख्या अनिश्ची तो और आपको ना पता हो क्या है तो आप हमेशा बेनिपुट अब डाउट आपका यही जाएगा कि वह चीज़े दो से जादा है और वन अनदर आप वहां पर प्रियोग करेंगे ठीक है जैसे रमे आजाते हैं रिफ्लेक्शि प्रोनाऊन उपर बता चको हूँ जो रिफ्लैक्ट होकर अपने उपर घोंकर आ जाते हैं ठीक है तो रिफ्लेक्सी का मतलब का मतलब आप समझ चूके थे किसे जिए यह तो मैंने अपनेलब कर लिया थे यह तो यह आप चाhuर बर के अंदर ल परसन के objective के साथ self या self जोड़कर reflex या empathetic बनाएं सिंपल यह कहो कि नूरल बनाना है तो self या इसमें और स्वरी सेल्फ लगा देंगे तो सेल्फ रखेंगे ठीक है यह सब आपको पहले से पता है myself himself yourself themselves ठीक है इसका यह अगला point 52 में बताए गया है कि reflex और empathetic pronoun में difference क्या है पहले मैं बता चुका हूं कि empathetic pronoun में आपको यह बताएगा कि कि चीज़ पर वो जोर ज्यादा डाल रहा होगा emphasis कर रहा होगा reflexive pronoun का आर्थ होता है खुद को या स्वयम को और empathetic का अर्थ होता है खुद या स्वयम देख लो खुद को या स्वयम को तैसा लग रहा है कुछ reflect को अपने उपर आहिए खुद को और यहां पर है खुद मैं खुद करूंगा मैं श्वयम करूंगा आवल डू इट माइसल्ट ठीक है अब इसके बाद एक्जामपल देख लो इचीटेड डॉन इंसल्फ चीटेड डॉन इंसल्फ का मतलब क्या है उसने अपने आपको दोका दिया तो अपने आप पर लिए तो यह अपने आप ही काम कर लिए ठीक है तो अगे बढ़ते हैं पॉइंट नमबर 53 के अंदर देखिए यहां से इस चैप्टर के अंदर जो सबसे खास रूल है वो यहीं से चुरूत है और पेपर में यहां से बहुत बार आ चुका है ठीक है यह जितने भी आप वर्ड्स देख रहें उनके साथ रेफ्लेक्सी प्रोनाउन यूज होगा ठीक है इन सब के साथ रेफ्लेक्सी प्रोनाउन यूज होगा जो वर्ड्स टाफ है मैंने उनकी मेनिंग स्थी पीछ में डाल दिया ठीक है ठीक है इंजोई पहला वर्ड है इंजोई का मतलब क्या है अगर आप इंजोई कर रहे हो तो उसके बाद कोई अब्जेक्सी प्रोनाउन डालने की जुरूत नहीं है लेकिन सब्सक्रों आप ये अब्जेक्ट देते ही नहीं हो आप बताते ही नहीं कि क्या एंजोई कर रहे हो तब ये माना जाता है कि आपने खुद ने इंजोई किया तब आप इंजोई गया तो ये गलत है अब आपको मैसल लगाना पड़ेगा तो in case there is no object after enjoy after infect all of these words then you have to use the reflexive pronoun otherwise not ठीक है तो pride he prides on himself इसे नहीं कह सकते ही प्राइट या तो बताओ किस चीज के उपर he prides on the success of his children लेकिन उसे अपने उपर बहुत गरब है तो he prides नहीं बोलेंगे he prides on himself absent he absented the class fine आप किसी reflexive pronoun की जरत नहीं है क्योंकि आप क्या है उसने class को absent किया है तो अब यहाँ पर मेरे को किसी object की जरत नहीं है clear है लेकिन he absented yesterday वो कल absent था तब आप लगाएं he absented himself yesterday ठीक है present मतलब अपने आपको प्रस्तूत करना he presented him to me आप object डाल दिया उसने कि भई उसने मुझे उससे मिलवाया लेकिन उसने का आप खुदको मिलवाया है तो he presented himself आएगा इंट्रोड्यूस का भी सेम है कें busy busy बीजी तो आपका जो है वर्ब नहीं है समझ में आ रहा है यह वर्ब नहीं हो वाकि सारे वर्ब है तो यह वर्ब नहीं है लेकिन फिर भी busyness हो सकता है ठीक है ना अगर आप बताएं कि he plumed the chariot chariot मतलब रत और श्री कृष्णा ठीक है ना उसने श्री कृष्ण की रत को परों से सजाया तो fine यहां पर कुसी reflexive pronoun की जुरत नहीं है लेकिन उसने अपने आपको ही सजा लिया ठीक है तो he plumed himself clear है यह होता है he hurt himself very nice he hurt नहीं आएगा अगर किसी दूसरे को या कोई object दे रखा है तो आ सकता है चीट ही चीटेड इंसल्फ फीचे एक्जेंपल में भी आ चुका है प्रॉस्ट प्रेट कार्ट होता है हरा देना बुरी तरह से ठीक है resign he resigned from the office कोई दिक्कत नहीं है he resigned himself ठीक है ना from the office या he resigned the job clear है तो अभी दा जोब आपके पास object है लेकिन अगर यह ना हो तो आप क्या बोलेंगे he resigned himself he applied himself he acquitted himself acquit मतलब बरी कर देना assert मतलब व्यक्त करना ठीक है बताना तो यह सारे अगर वर्ब आपके sentence में आते हैं और कोई object ना हो यह बात clearly मैंने बोल जाया है अगर कोई object ना हो तो आप reflexive pronoun का प्रियोग करेंगे नीचे examples दिये हुए हैं आप इनको go through करिये और हर word के अपर 5-5 example बनाईए ठीक है एक बहुत अच्छी advice देना चाहूंगा आप यह जो points पढ़ रहे हैं मैं पढ़ा रहा हूँ आपको एक्जाम में इसकी गरंटी नहीं है सिर्फ एक परसंट गरंटी है के याद रहेंगे 99.99% students जो की fail होते हैं वो इसी कारण से fail होते हैं कि वो हर word की अलग-अलग से sentence बना कर नहीं देखते हैं ठीक है ना और यह अलग होते हैं प्रेशर बच्चोंकी काम होते है इस वजय से विख नहीं करपाते हैं माच माच बार गलिक-लिक कर प्रैटिस करेंगे तो बहतर हो जाएगी आपकी यह, ठीक है, आगे मिरते हैं, point number 54 के अंदर आ जाते हैं, point number 54 हमें क्या सिखाता है, उपर तो आपने सीखा कि reflexive pronoun का प्रियोग होगा, उससे ज्यादा important है कि किन के साथ प्रियोग नहीं होगा, नही करी, keep, conceal, quality, spread, rest, stay, इनके लाव अभी है, लेकिन ये सबसे important है, इनके बाद reflexive का प्रियोग नहीं होगा, ठीक है, मोहन shapes himself daily, गलत, मोहन shapes daily, ठीक है, क्लियर है, मोहन shapes himself नहीं आएगा, एक्जाम में आगया तो बच्चे को यहीं नहीं पता होगा, सही क्या है, गलत क्या है, त अगले का तुक्का मारेगा, तुक्के तो दस में से चार एटीक होते है, ठीक है, अगर आपने पढ़ाई कि और नहीं किया है, तो दस में से दो एटीक होगे, clear है, रमेश stayed himself away from bad company, ठीक है ना, stay himself away, तो stay के साथ नहीं लगाएंगे, रमेश stayed away from bad company, ये जो, ये जो use है, stay का, ये दस बार मैं आपके paper में देख चका हूँ, very important, very very important, ठीक है, कि qualified himself in the test, तो qualified के बाद himself नहीं आया करता है, कि qualified in the test, ठीक है, please keep yourself away from reach of fire, keep के साथ yourself नहीं लगाएंगे, अगर away है, तो keep away from reach of fire, ठीक है, तो ये बहुत important है, हर word के उपर आप sentence form कीजिया और देखिए, ठीक है न, clear है, आगे बढ़ते हैं, point number 54, अब बताता है कि subject पर अगर आपको जोर डालना है, तो exceptionally, अपवाद के रूप में, dress और shave जैसे शब्दों के साथ, reflexive pronoun का प्रियोग कर लेते हैं, याद रखना जब हम emphasize करेंगे, जोर डालेंगे subject पर, only तभी, the grandson is old enough to dress himself now, मनलब कि grandson जो पोता है, अब इतना बड़ा हो गया है, कि वो अब अपने कपडे, अपने dress पहन सके, तो ये बात के tone जो है, वो अलग होनी चाहिए, कुछ इस तरह से, भाई, पोता इतना बड़ा होतो गया है, वो अपन होते हैं, उसे पहनाने की, ठीके न, तो इस बात पर हम जोर डाल रहे है, subject पर इसको पहनने दो, ठीके न, let him do, subject को करने दो, तो ये चीज़ जो है, emphasize कर रही है, grandson को कपडे पहनने के लिए, तब आप dress के साथ himself लगा सकते हैं, अपने कपडे खुद पहन सकता है, ठीके, प्लीज, let him do himself, समझ में आ रहा है, तो there is style and tone, different tone, in which you will be adding reflexive pronoun with dress and shave and such words, ठीके न, the barber doesn't shave himself, नाई अपनी shave, अपनी shave, खुद नहीं बनाता, तो ये बात जो है, हम जोर डाल के कह रहे हैं, कि कोई और करता है, नाई नहीं करता, definitely नहीं करता, समझ में आ रहा है, आगे बढ़ते पॉइंट नमबर 56 पर आते हैं, 56 नमबर पॉइंट क्या सिखाता है, देखो भाई, बाई के साथ reflexive pronoun लग जाता है, ठीके, बाई के साथ reflexive pronoun अगर लग जाता है, तो उसका मतलब होता है, अकेले या किसी की help के बिना, he likes to spend time by himself, वो अकेले समय बिताना पसंद करता है, महेश can do all the work by himself, without anyone's help, ठीक है, महेश सारा काम अकेले कर सकता है, बिना किसी की मदद के, ठीक है, तो आप इस तरह से use कर सकते हैं, बहुत simple simple example है, by plus reflexive का मतलब अकेले होता है, और example से आपको समझ में आ जाएगा, बिल्कुल easy है, clear है, आगे बढ़ते हैं, अब कहता है, कभी कभी self क परियोग नाउन के रूप में भी हो जाता है, definitely, बस सिर्फ self word का लेकिन, है ना, he cares for nothing but self, वो किसी की परवा नहीं करता, सिर्फ अपने अलावा, ठीक है, clear है, उसके बाद he thinks much of self, वो अपने बारे में ही सोचता है, तो ये जो है, self का परियोग नाउन के रूप में हो रहा है ठीक है, और कर सकते हैं, गोई इसमें बुरा ही नहीं है, उसके बाद 58 number point, object पर जोड डालने के लिए भी, object के बाद reflexive pronoun का प्रियोग होता है, object पर जोड डालने के लिए, clear है, I saw the chief minister himself, मैंने chief minister को ही देखा है, यानि कि मैंने कि किसी और को नहीं देखा, मैंने ब्रहम नहीं clear है, doctor से ही मिला तो, आप object से ही मिले हैं, और पर जोड डालने के लिए कह रहे हैं, तो आप reflexive pronoun लगा सकते हैं, उसके बाद relative pronoun वेशब्द होते हैं, अगला जो point है, यह बता रहा है, relative pronoun वेशब्द होते हैं, जो अपने पहले प्रियुक्त noun या pronoun का संबन सेंटेंस से बताए करते हैं, क्योंकि यह connect करते हैं, sentence के दो या अधिक भागों को, ठीक है, और connective pronoun की तरह इनको कहा जाता है, corrective pronoun की संगया भी दी जाती है, ठीक है न, relative pronoun में, who, which, that, यह सब जो आता है, वो होते हैं, और यह 60 number point में, हमें क्या clear कर रहा है, who का प्रियोग, देको relative pronoun की अब आग यह भी होता है, लेकिन बताओंगा कहा, generally नहीं होता है, ठीक है न, तो who का humans के लिए हो गया, which का वस्तूं के लिए हो गया, that का दोनों के लिए, यहने humans के लिए और वस्तूं के लिए दोनों के लिए, और which का, who या विच का प्रियोग, definite या indefinite दोनों अर्थों में हो सकता है, definite समझते हैं, निश्चित, undefinite मतलब इनिश्चित, दोनों में इसका प्रियोग हो सकता है, और that का प्रियोग केवल हमेशा definite अर्थ में ही होगा, example से clarity आएगी, पढ़ेंगे, example क्या कहता है, the boy who stole my purse was a student, तो who आ रहा है, क्योंकि boy है, इसलिए who आ रहा है, ठीक है, उसके रहा है, the boy that stole my purse was a student, निश्चित रूप से denote करना चाहते हैं, तो हम that लगाएंगे, ठीक है, the book that is on the table, किताब जो की table पर है, वो मेरी है, यह भी जो है, निश्चित रूप से denote करना चाहते है, the book which I have read is costly, तो यहाँ पर दोनों का प्रियोग कर सकते हैं, अगर यह definite है, तो that का है, और नहीं है, तो हम which का प्रियोग दी, इसका कर सकते हैं, बट इसका कुछ नहीं है, that का ज्यादा सही है, अगर definite आप रखना चाहते हैं, ठीक है, आगे बढ़िए, मजा आईगा अब देखो, आगे और अच्छे points है, एक और यहाँ पर example पढ़ लें, I have read a book which is costly, ठीक है कि अगर superlative degree आ जाए, समर्जते हैं, superlative degree आने वाले chapters में मैं clear करूँगा, जब आपके adjective chapter शुरू होगा, तीन degrees होती है, positive degree, comparative degree and superlative degree, good, better, best, best, superlative है, good, जो है वो positive है, और better, जो है वो comparative है, ठीक है न, beautiful, more beautiful, most beautiful, most beautiful, superlative degree है, idea मिल गया होगा अब आपको, तो superlative degree, या फिर only, या फिर none, या फिर all, everything, यह इस तरह के शब्द आएंगे, तो who, which का प्रियोग गलट है, समझ में आ रहे है, that का प्रियोग सही है, ठीक है, तो all that glitters is not gold, ना कि which, हर वो चीज दो चमकती है, वो सोना नहीं है, यहाँ पर which glitters नहीं आएगा, paper में which लगा that I can do, ठीक है, यह सबसे अच्छी चीज़ जो मैं कर सकता हूँ, which I can do करके भी exam में आ सकता है, तो who, काट के आप वहाँ पर that करेंगे, ठीक है, तो कितने अच्छे-च्छे examples है, आप प्लीज पाँच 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 एग्जम्पल बनाईए, पाँच एग्जम्पल ओनली advice, तो हर वो चीज़ जो मुझे बताई गई, वो एक कीमती advice थी, तो भहिया, यहाँ पर that I was, everything that I was told, तो यहाँ पर which I was told नहीं आएगा, क्या आएगा, that I was told, आगे बढ़े, आगे देखिएगा, point number 62, point 62 में, who एक nominative case है, तता who, एक objective case है, अगतर who के बाद verb आती है ना की, home के बाद, hwn के बाद नहीं आती है, ठीक है, हु, क्या है एक nominative case, समझ में आ रहे है, यहन् volver, interrupt, एक subject के तोर पर, और whom का उपर अर कि बाद वर्व आईगी, और whom के बाद वर्व नहीं आईगी, करता है काम जब सब्जेक्ट करेगा तो वर्ब भी उसे के बाद आईगी सिंपल क्लियर है बहुत अच्छा रूल है ज्यान लखेगा इसका लेकिन यह सभी को मालूम है आज की डिट में ज़िए डॉक्तर हुआ है कि अठेंस के अंदर काम कर कोंड़ा है डोक्तर काम को कर रहा है नहीं कर रहा है तो आप यहां पर प्रूम लगाएं यहांपर क्या लगैं और हें प्रदी में भी मीनिंग देखो डॉक्टर हुँ मैट टुड़े वास रामस ब्रदर जिससे मैं मिला वो राम का भाई था लेकिन ऐसे नी बोलोगा जिससे मिला अब यहाँ पर जिससे को तो हूम से ही दिनोट करते हैं हम लोग रूप जिसको जिससे यह सब है न दॉक्टर हु हुआ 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 है टो यह इस वीडियो का पहला पार्ट खा और अगे के जो पोइंट्स है वह अब 0.63 onwards जो है वो मैं अगली वीडियो में आपको देने वाला हूँ clear है like, subscribe and press the notification bell icon मिलते हैं next video में ज़रने बाद